हेलो दोस्तों, welcome back to Shimla scan. पिछली वीडियो में हमने आपको एक printer का अनबॉक्स और review किया था, तो आज हम आपको बताएंगे उस, उसी printer का कंप्लीट सेटअप कि आप उसको किस तरह से सेट करें ताकि आप उसको उससे प्रिंट ले सके और अपने फ़ोन से किस तरह से आप उसको wirelessly कनेक्ट कर पाएंगे थ्रू वाईफाई। तो चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। आपको इसको सबसे पहले पावर से कनेक्ट करना होगा, जिसके लिए आपके पास एक पावर केबल दी है और उस पावर केबल को आपको printer के बैक साइड में एक पावर स्लॉट दिया है जिसमें इसको कनेक्ट करना होगा कुछ इस तरह से। और उसके बाद इस केबल को आपको इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करना है, जिसके लिए आपके घर में कोई भी सॉकेट हो उसमें आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इसको कनेक्ट करते हैं। पहले पावर से कनेक्ट करने के बाद फिर बारी आती है इसको एलईडी, जो कि पावर एलईडी दी गई है, इसको थोड़ा सा प्रेस करना है आपको तीन सेकंड के लिए और आप देखेंगे कि पावर एलईडी ब्लिंक करनी शुरू हो गई है। इसका मतलब आपका printer ऑन हो चुका है। अब आगे की प्रोसेस के लिए ये तैयार है। और आप यहाँ देख सकते हैं कि इसमें अभी पेपर एरर शो कर रहा है, जो कि आपकी स्क्रीन पर ये दिख रहा होगा आपको कि इसमें अभी तक कोई पेपर इंस्टॉल नहीं किया गया है और ना ही कोई कार्ट्रिज इंस्टॉल की गई है, तो उसके लिए भी अभी आपका ये कार्ट्रिज एम्प्टी शो कर रहा है। तो अब हम इसमें कार्ट्रिज इंस्टॉल करते हैं और पेपर लोड करते हैं, फिर देखते हैं आगे का प्रोसीजर। तो चलिए अब बारी आती है इसके कार्ट्रिजेस की। ये इसकी दो कार्ट्रिजेस जो इसमें इंस्टॉल करनी है हमने। ये आपकी कलर कार्ट्रिज है और ये है ब्लैक। इसके अंदर एच पी आठ सौ पाँच नंबर की कार्ट्रिज लगती है। तो चलिए अब कार्ट्रिज को इंस्टॉल करते हैं। सबसे पहले आपको कार्ट्रिज इंस्टॉल करने के लिए इस डोर को ओपन करना होगा। उसके बाद अगर आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर एक और डोर है, उसको ओपन करेंगे। जब आप उसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर कार्ट्रिजेस के लिए जो स्लॉट बने हुए हैं वो आपके सामने आ जाते हैं। ये वाला स्लॉट है आपका ब्लैक एंड वाइट के लिए और ये है कलर कार्ट्रिज के लिए। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। इसको इंस्टॉल करना बहुत ही ईजी है। इसको आप इसमें डालें और थोड़ा सा इसको ऊपर को प्रेस करें। जब ये आवाज़ आ जाएगी तो आप समझ लेना कि आपका कार्ट्रिज इंस्टॉल हो चुका है। अब करते हैं ब्लैक कार्ट्रिज। सेम उसी तरह से पहले कार्ट्रिज को अंदर डाला और फिर इसको थोड़ा सा ज़ोर से पुश किया। ये आपका कार्ट्रिज इंस्टॉल हो चुका है। अब आप इस डोर को बंद कर सकते हैं।
अब बारी आती है इसमें पेपर इंस्टॉल करने की। तो पेपर इंस्टॉल करने के लिए आपको इसकी बैक साइड में एक डोर दिया है जिसको आपको ऊपर को खींचना होगा इस तरह से, और उसके बाद इस डोर में आपको ए फोर साइज के शीट्स को डाल देना होगा। जब आप ये पेपर इंस्टॉल करेंगे तो उसके बाद आप देखेंगे कि जो यहाँ पर पेपर एरर का निशान आ रहा था वो हट चुका है। इसका मतलब आपका printer रेडी है प्रिंट करने के लिए। अब हमने अपने printer में पेपर इंस्टॉल कर लिए हैं और कार्ट्रिजेस भी इंस्टॉल कर लिए हैं। अब बारी आती है कि आप इस printer को अपने फ़ोन से कैसे कनेक्ट करेंगे वाईफाई के थ्रू, ताकि आप अपने फ़ोन से wirelessly प्रिंट ले सके। जब आप इस printer को ऑन करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जहाँ आपका वायरलेस या वाईफाई का सिंबल दिया है उसके सामने एक ब्लू कलर की लाइट बार बार ब्लिंक हो रही है। तो आपको करना क्या है, आपको इस आइकन को प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि जो आपकी ब्लू कलर की एलईडी ब्लिंक कर रही थी वो बंद हो चुकी है। इसका मतलब आपका printer सेटअप के लिए रेडी हो चुका है फ़ोन के साथ। जब आप printer को फ़ोन से कनेक्ट करेंगे तो ये कनेक्ट होगा वाईफाई के थ्रू। और वाईफाई से कनेक्ट करने के लिए आपको एक पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि जो पासवर्ड इस printer के अंदर इनबिल्ट है, और जिसको प्रिंट करने के लिए आपको printer पर दिए गए आई आइकॉन को प्रेस करना होगा। और जैसे आप इसको प्रेस करेंगे तो वैसे ही printer अपनी प्रोसेस शुरू करेगा और एक पेज पर प्रिंट होके सारा का सारा इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं जैसे कि एक पेज प्रिंट हो रहा है जिसका टाइटल है printer पेज इंफॉर्मेशन, जिसमें सारा का सारा इंफॉर्मेशन दी गई है printer के अकॉर्डिंग, printer के रिगार्डिंग सॉरी। इसमें आप देखेंगे printer का वाईफाई डायरेक्ट करके नाम दिया गया है और साथ ही इसका पासवर्ड भी दिया गया है, जिसके थ्रू आप कनेक्ट कर सकते हैं इस इस printer को फ़ोन से। तो अब हमें इस पासवर्ड और इस वाईफाई के थ्रू अपने फ़ोन को कनेक्ट करना है, तो उसके लिए हमें चलना होगा अपने फ़ोन पर। तो चलिए चलते हैं फ़ोन पे। और फ़ोन पे आने पे आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाना होगा और प्ले स्टोर पे जाके आपको HP smart app search करना होगा। और जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने HP स्मार्ट करके एक ऐप आएगी जिसको आपको इंस्टॉल कर देना होगा। मेरे फ़ोन में ये पहले से ही इंस्टॉल्ड है, इसीलिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन दिखा रहा है। ऐप डाउनलोड करने के बाद फिर आपको अपने फ़ोन का वाईफाई ऑन करना होगा और जैसे ही आप वाईफाई ऑन करेंगे तो आपके सामने हमने जो पेज प्रिंट किया था, जो उसमें नाम दिया गया था, वो नाम आपके सामने फ्लैश हो रहा होगा। उस पर क्लिक करें और जो पासवर्ड उसमें आपको दिया गया था उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल के कनेक्ट कर लें। जैसे ही आपका फ़ोन printer से कनेक्ट हो जाएगा वाईफाई के थ्रू, तो आपको वापस आके HP smart App को दो दोबारा से ओपन करना होगा। और जैसे ही आप उसको ओपन के आगे इसको यस करके सेटअप ए न्यू printer पे क्लिक करें तो आपके सामने यहाँ पर स्क्रीन पर printer का नाम पहले से फ्लैश हो रहा है, तो आप इसको क्लिक करें और कनेक्ट होने के बाद तो आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आएगी जहाँ पर लिख के आएगा रेडी टू प्रिंट। इस ऐप के अलावा एक और ऐप डाउनलोड करनी होगी आपको, जो कि है HP print service plugin app, जो आपको HP smart App के साथ डाउनलोड करनी होगी। इसके अलावा आपको HP smart App पे अपना एक अकाउंट बनाना होगा, जिसके लिए आपको यहाँ पर दिए गए आइकॉन क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना होगा और उसके बाद अपना यूज़र नेम जो आप रखना चाह रहे हो और लास्ट नेम डाल के ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर वगैरह डाल के आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। मेरा अकाउंट ऑलरेडी बना हुआ है तो मैं यहाँ पर लॉगिन करूँगा अपनी ईमेल आईडी डाल के और पासवर्ड डाल के साइन इन कर लूँगा। अकाउंट सेटअप करने के बाद अब बारी आती है कि अब हम इसमें प्रिंट कैसे लें। तो प्रिंट लेने के लिए आपको नीचे आना होगा और प्रिंट डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करें और उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, ऑल फाइल्स एंड फ़ोटोज़, जिसमें आप पीडीएफ्स और फ़ोटोज़ प्रिंट कर सकते हैं। तो हमें अभी डॉक्यूमेंट प्रिंट करना है तो हम यहाँ पर जाएंगे पीडीएफ्स में और पीडीएफ्स में जाके जो डॉक्यूमेंट हमने प्रिंट करना है उसको सर्च कर लें। तो जैसे एबीसी करके एक डॉक्यूमेंट है, जब आपके पास डॉक्यूमेंट आ जाए तो आप यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करें और यहाँ से आप कुछ सेटिंग कर सकते हैं, जैसे कि आपने कलर प्रिंट करना है या फिर ब्लैक एंड वाइट प्रिंट करना है। तो अभी हम करेंगे ब्लैक एंड वाइट प्रिंट और यहाँ से आप पेपर साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो पेपर साइज़ रखना है आपको ए फोर और, और उसके बाद प्रिंट की कमांड दे देनी है।
और जैसे आप प्रिंट की कमांड देंगे तो आपके सामने एक मैसेज आएगा, waiting HP deskjet 2700 series running sending preview करके, और फिर प्रिंटिंग शुरू हो जाएगी।
तो यहाँ पर प्रिंटिंग शुरू हो चुकी है, आप आवाज़ सुन सकते हैं। और ये है वो पेज जो हम अभी हमने प्रिंट किया था, जिसकी कमांड हमने फ़ोन में दी थी। तो आप देख सकते हैं इसको यूज़ करना कितना इजी है।
चलिए अब देखते हैं कि आप कैसे इस printer में कोई भी डॉक्यूमेंट स्कैन कर सकते हैं थ्रू योर फ़ोन। तो उसके लिए आपको आना पड़ेगा printer स्कैन ऑप्शन पर और वहाँ पर क्लिक करें तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अभी ये स्कैनर की सेटिंग्स लोड हो रही है। स्कैनर लोड होने के बाद आपकी स्क्रीन पर कुछ इस तरह की इंटरफेस आएगी। हमने अपने printer में डॉक्यूमेंट डाल दिया है, तो चलिए अब अब स्कैन करते हैं। स्कैनिंग हो रही है। तो ये देख सकते हैं कि ये स्कैन हो चुका है और अब आप इसको सेव कर सकते हैं। और यहाँ से आप फाइल टाइप पीडीएफ में करना है या फिर आपने इमेज के तौर पे करना है तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम इसको एज ए पीडीएफ सेव करेंगे। तो यहाँ पर हम बेसिक पीडीएफ सेलेक्ट करने के बाद सेव कर देंगे। यहाँ से आप रीनेम कर सकते हैं। मैं इसको नाम देता हूँ my first scan document document. तो अब इसको हम सेव कर देते हैं।
अभी तक आपने देखा कि कैसे आप इस printer को अपने फ़ोन से कनेक्ट करके कोई भी डॉक्यूमेंट प्रिंट और स्कैन कर सकते हैं। तो ये printer मैंने अमेज़ोन से लिया था 5000 का। अगर आप भी लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप भी अपने पर्सनल यूज़ के लिए इसे ले सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे Like करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.